सेफ्टी थी। फिर अमाटो मेकाबोट के पास्ट के बारे में बताने लगता है और बताता है कि वो मेकाबोट को अपने दोस्त की तरह मानता है। अमाटो पर भरोसा करके तकासा मान जाता है और वो उन दोनों को फाइट में भेजने के लिए तैयार हो जाता है और इसी के साथ मेकाबोट और अमाटो मर्ज होते हैं और Mechamato बन जाते हैं। साथ ही Mechamato के पास एक वेपन भी था जिससे वो ग्राकाकुस से फाइट करने लगते हैं और इसी के साथ अब ग्राकाकुस हारने पर आ गया था, पर तभी वो उन लोगों को नीचे गिरा देता है जिन्हें उसने पकड़ रखा था। लेकिन तभी अचानक से वहाँ पर एक आदमी आता है और वो उन सभी को बचा लेता है। तभी ए मैन अपना मास्क उतारता है जिससे पीएन को पता चलता है कि उसके फादर ही मास्क मैन थे। लेकिन तभी ग्राकाकुस वापस अमाटो पर अटैक करने लगता है और मेकाबोट और अमाटो को अलग भी कर देता है। ग्राकाकुस अमाटो को नीचे फेंक देता है और मेकाबोट की पावर यूज़ करने की कोशिश करता है, लेकिन वो ऐसा कर नहीं पाता और तभी मेकाबोट ग्राकाकुस पर अटैक करता है और अमाटो को भी गिरने से बचा लेता है। फिर वो दोनों एक जेट के साथ मर्ज हो जाते हैं और ग्राकाकुस को पीटने लगते हैं। जल्दी ग्राकाकुस पूरी।